नमस्कार दोस्तों, plantparent चैनल में आप सभी का स्वागत है। उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे से होंगे। मैं भी अच्छी हूँ दोस्तों। दोस्तों आज मैं लेके आई हूँ एक और बहुत ही प्यारी और हमारे यहाँ पे थोड़ी सी यूनिक है असम में ये मुझे लगता है। आ, तो ये plant का नाम है heliconia psittacorum. दोस्तों ये जो plant है ये बर्ड ऑफ पैराडाइज जैसी इनकी ही वैरायटी के plant है। आप देख सकते हैं इनके, देखिए इनके जो लीव्स है वो बर्ड ऑफ पैराडाइज के जैसे थोड़ी इनकी बनाना के जैसे लीव्स है। और देखिए ये वाली जो वैरायटी है ये वेरीगेटेड वैरायटी है, इसीलिए इनमें इस तरह की दो अलग-अलग कलर्स की होती है। इस plant को दोस्तों पैराकीट flower भी बोलते हैं क्योंकि इसके जो flower है वो थोड़े से दिखने में पैराकीट जैसे लगते हैं, तो शायद इसीलिए इनका जो नाम है वो पैराकीट flower भी बोलते हैं या false bird of paradise भी हम इस plant को बोलते हैं। और दे, देखिए दोस्तों ये वाली plant है जो सूख चुकी है। इनकी कुछ दिन पहले फ्लावरिंग हुई थी और ये अभी नई flower इनमें खिली हुई है, ये आप देख सकते हैं। ये मेरी लेमन कलर की, लेमन और मेरी जो रेड कलर की वैरायटी वाली plant है। दोस्तों इस plant की बहुत सारी कलर्स में ये plant अवेलेबल होती है, जैसे कि पिंक कलर में भी आती है, ब्राइट ऑरेंज में आती है। तो आप देखिए ये राइजोम से ग्रो होने वाली plant है और आप देख सकते हैं इसमें ये दो तीन जो plant वो अपने आप से मल्टीप्लाई हो गए हैं। हालांकि जो कि मैंने जो कि मैंने सिर्फ एक ही राइजोम इसमें लगाई थी, एक ही plant था मेरे पास। और आप देख सकते हैं यहाँ पे चार बेबी plants इसके निकल चुके हैं। तो हम बोल सकते हैं कि ये जो plant है दोस्तों ये बहुत ही फास्ट ग्रोइंग plant है। और ये plant दोस्तों वैसे तो समर की plant है, ये पेरिनियल plant है, एवरग्रीन plant है, ये कभी नहीं मरेगी plant. लेकिन इसकी जो फ्लावरिंग है वो हमें सिर्फ समर सीजन में ही देखने को मिलती है, जब थोड़ी सी बारिश होना स्टार्ट हो जाता है और तेज़ धूप इस plant को लगती है, उस टाइम पे ही ये ब्लूमिंग करती है। इस plant को आप फुल सनलाइट में भी रख सकते हैं। छः से आठ घंटे की फुल सनलाइट में इस plant को आप रखेंगे तो ये बहुत अच्छी तरह ग्रो होगी। दोस्तों यूँ तो ये एक वाइल्ड plant की तरह अगर हम दोस्तों इस plant को हम ज़मीन में भी लगा सकते हैं और अगर हम ज़मीन में लगाते हैं तो ये वाइल्ड plant की तरह बहुत फास्ट ग्रो कर जाती है। लेकिन अगर हम पॉट में लगाते हैं तो ये ज़्यादा ग्रोथ नहीं होती है इसकी। तो इस plant को आप जब भी लगाए, सबसे बड़े गमले का जो पॉट साइज़ है वो आप लगाए, उसमें आप लगाए, बड़े गमले में लगाए। और दोस्तों इस plant की थोड़ी सी देख रेख ज़्यादा करनी पड़ती है ज़मीन में लगाने के कंपैरिजन में। तो ये दे, दोस्तों देखिए इस plant को आप तभी पानी दे। देखिए इसकी जो plant है ये काफ़ी अच्छी तरह ग्रोथ हो रही है मेरी। और दोस्तों इस plant में हमें जो सॉइल की कंपोजिशन है वो हमें रखनी है, एक हिस्सा खाद का, एक हिस्सा garden सॉइल का और एक हिस्सा रिवर सैंड का। इसमें आप इस plant में आप गोबर के खाद डाल सकते हैं या जो भी आपके पास ऑर्गेनिक खाद हो। हालाँकि मैं तो जो ऑर्गेनिक वाले खाद है वही यूज़ करती हूँ, तो आप वही वैसे वाले खाद का भी यूज़ कर सकते हैं, या फिर अगर आप बाज़ार वाले जो एन पी के लगाना चाहते हैं वो भी आप डाल सकते हैं। दोस्तों ठंड के टाइम में ये जो plant है ये डोरमेंसी में चली जाती है, इनकी जो ग्रोथ है वो रुक जाती है, बट ये plant वैसी की वैसी रह जाती है, इनमें ज़्यादा जो ग्रोथ है हमें देखने को नहीं मिलती है, डोरमेंसी होती है। लेकिन जैसे जैसे मौसम बदल जाता है और गर्मी की तरफ मौसम आ जाती है तो ये plant में फ्लावरिंग आ जाती है। इस plant में इस तरह की प्रॉब्लम्स आ सकती है जैसे कि लीव्स का ब्राउन होना। इसका मतलब ये है दोस्तों, ये तो या तो ये अंडर वाटरिंग में चली गई है plant, या तो इस plant को ज़्यादा धूप मिल रही है, जो छः से आठ घंटे की धूप है उससे ज़्यादा अगर गर्म इसको मिल, मिले, जैसे कि हमारे यहाँ फोर्टी, फोर्टी फाइव डिग्रीज तक भी चली जाती है, तो ऐसे वाले कंडीशन में हमें इसे पार्शियल शेड में रख देना है। हमें ऐसे जगह पे इसे प्लेस करना है जहाँ हमें सिर्फ पाँच से आठ घंटे की धूप इस plant को लगे। ये देखिए आप देख सकते हैं मेरी एक वाली जो plant है, नई plant थी ये, तो इसमें थोड़ी सी प्रॉब्लम आ गई है। दोस्तों हमारे यहाँ पे ये थोड़ी सी यूनिक plant है, ज़्यादातर घर में हमें ऐसे ये वाली plant जो है ये देखने को नहीं मिलती है, इसीलिए इस plant की जो कॉस्ट है वो काफ़ी हाई होती है मार्केट में। अगर हम नर्सरी से लेके आते हैं तो थोड़ी कॉस्टली मिलती है, थ्री हंड्रेड से थ्री फिफ्टी तक की इसकी जो plant की कॉस्टिंग है वो आ जाती है। लेकिन किसी किसी जगह में ये बहुत ही कॉमनली है और बहुत इजीली अवेलेबल है, तो ऐसे जगह में ये बहुत चीप प्राइस में मिल जाएंगी। तो ये बहुत ही ब्यूटीफुल है, ये एवरग्रीन plant है। इस plant को आप अपने garden में ज़रूर ऐड करें दोस्तों। ये plant जो है अगर हम जो कि मेरे पास उतनी स्पेस नहीं है ज़मीन की, इसलिए मैं इसे नहीं लगा रही हूँ। अगर ये plant को आप ज़मीन में लगाते हैं तो ये बहुत प्यारी लगती है। एक साथ अगर ये plant की फ्लावरिंग होती है तो बहुत प्यारी लगती है, आप देख सकते हैं। इसकी सॉइल को आप ओवर वाटरिंग भी ना करें, अंडर वाटरिंग भी ना करें, और इसकी और इस plant की आ, मिट्टी जब आप तैयार करें तो इसे बहुत ही वेल ड्रेनिंग सॉइल में लगाए, जिससे पानी पॉट में ना ठहरे और इसे अच्छी तरह से जो है एब्जॉर्ब कर ले सॉइल। और ओवर वाटरिंग या अंडर वाटरिंग करनी नहीं है इस plant में। और दोस्तों रही बात इनमें माइट्स अटैक और इंसेक्ट अटैक की, तो इस plant को उतनी माइट्स अटैक, इंसेक्ट अटैक नहीं होती है, बट इसमें सनलाइट की प्रॉब्लम थोड़ी सी आ जाती है। जैसे कि हम अगर बहुत ज़्यादा तेज़ धूप में रख देंगे तो इसमें इस तरह की बर्निंग की प्रॉब्लम हो हो सकती है, जैसे मेरी plant में हुई हुई है। या फिर अगर आप इसे इंडोर रख देते हैं, ये इंडोर plant बिल्कुल भी नहीं है, अगर आप इंडोर रख देते हैं तो इस plant में सिर्फ लीव्स ही होंगी और क्या पता ये plant मर भी सकती है दोस्तों। बट अगर आप इसे एक बहुत ही अच्छे एनवायरनमेंट में जो इसके लिए सूटेबल है उसमें प्लेस करेंगे तो ये सालों साल आपके साथ रहती रहेगी दोस्तों। और ये बहुत इजीली राइजोम से या रूट डिवीजन मेथड से आप इस plant को ग्रो कर सकते हैं। आप चाहे तो राइजोम्स भी आप ऑनलाइन ऑर्डर करवा सकते हैं। और दोस्तों इस plant की फर्टिलाइज़र की अगर हम बात करें तो इस plant में ज़्यादा फर्टिलाइज़र की ज़रूरत तो वैसे है नहीं, क्योंकि ये बहुत ही हार्डी plant है। लेकिन फिर भी अगर आप इसकी अच्छी ग्रोथ और इसमें फ्लावरिंग लाना चाहते हैं जल्दी और ज़्यादा फ्लावरिंग लाना चाहते हैं तो इस plant में आप मस्टर्ड केक के जो लिक्विड फर्टिलाइज़र है वो आप डाल सकते हैं। हर पंद्रह दिन में, हर बीस दिन में आप थोड़े से मस्टर्ड केक को लेके उसको पानी में डाइल्यूट करके आप लगा सकते हैं। तो इस तरह ये plant जो है हेल्दी भी होंगी और में और इनमें ज़्यादा flowers भी होंगी। तो दोस्तों ये थी heliconia psittacorum के बारे में कुछ बातें। I hope कि आपको आज की मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी और अगर अच्छी लगी तो please like, share and subscribe my channel. और मेरे वीडियो को देखने के लिए thank you so much. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए stay safe and keep gardening. Thank you.